Hello viewers, Ramzan special में आज हम Chinese style में ब्रेड chicken samosa बनाएंगे with no veggies, only chicken. बाहर से बहुत ही क्रिस्पी बनता है और अंदर से सॉफ्ट। samosa पट्टी से तो रोज़ ही हम samosa बनाते हैं, आज इफ्तार में कुछ डिफरेंट ट्राई कीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कढ़ाई को गैस पे रख देंगे, फ्लेम मीडियम रखेंगे। दो से तीन टेबलस्पून तेल लेंगे। फ्राइड आइटम्स में मैंने पहले की वीडियोस में भी कहा है तेल ज़्यादा नहीं लेना। अब डालेंगे इसमें आठ से दस बारीक कटी हुई लहसुन। लहसुन को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि इसका टेस्ट चेंज हो जाता है। बस एक मिनट सौटे करेंगे। एक मिनट सौटे करने के बाद हम एक बड़ी प्याज बारीक कटी हुई डाल देंगे। प्याज को बस इतना सौटे करना है कि पानी जल जाए और हल्की सी गुलाबी हो जाए। Chinese style में samosa बना रहे हैं तो ये चिकन मैगी क्यूब ज़रूर डालें, ज़बरदस्त टेस्ट देता है। अच्छे से प्याज में इसे तब तक पकाएं जब तक ये मेल्ट ना हो जाए। मुस्तकिल चलाते रहना। चाहिए तो फ्लेम को आप स्लो पे कर दें। बस ये ख्याल रखें कि लहसुन का कलर चेंज ना हो। ये आधा किलो चिकन का कीमा इसमें डाल देंगे। बस मिक्सी में बोनलेस चिकन को घुमा लें, चिकन कीमा रेडी है। फ्लेम को हम मीडियम पे ही रखेंगे और बहुत ही अच्छे से चिकन को प्याज में मिला लेंगे। हाथों की मस्त कसरत हो जाती है। तब तक पकाएंगे जब तक कीमे का कलर चेंज ना हो जाए और चिकन का पानी अच्छे से जल जाए। ये चिकन मैगी क्यूब है जो मैंने डाला था, इसका कवर मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ये बाहर कंट्री में मिलता है, इसका पर टेस्ट बहुत ज़बरदस्त रहता है। अगर आपको यहाँ पे नहीं मिला तो आप नॉर्मल मैगी क्यूब्स भी डाल सकते हैं। गैस को अब मैंने स्लो कर दिया है। एक टीस्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट, एक टेबलस्पून हरी मिर्च का दरदरा पेस्ट, आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर, नमक आधा टीस्पून, दो टेबलस्पून डार्क सोया सॉस। नमक का ख्याल रखें, सोया सॉस और मैगी क्यूब्स दोनों में रहता है, इसलिए उस हिसाब से डालें। अच्छे से मिला लेंगे। बोनलेस चिकन है, ज़्यादा पकाना नहीं पड़ता, बहुत जल्दी ही पक जाता है। ढक के बस हम इसे तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। बीच में एक बार आप ढक्कन हटा के चिकन को चला लें ताकि वो कढ़ाई में पकड़ ना ले। तीन से चार मिनट बाद इस तरह चेक कर लें, पानी एकदम अच्छे से जल जाना चाहिए। अब गैस बंद करके चिकन को हम थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। मेरे बच्चे तो चीज़ बहुत ज़्यादा ही पसंद करते हैं। ये बैटर बिना चीज़ के भी बहुत टेस्टी लगता है। कोई भी चीज़ आप ले लें, मोज़रेला या नॉर्मल। मोज़रेला चीज़ में तो मुझे टेस्टी नहीं लगता, अमूल की नॉर्मल चीज़ बेस्ट है। अब ये चीज़ हम इसमें डाल देंगे। फिलिंग रेडी है। वाइट ब्रेड लेंगे, इसकी साइज अब काट दें और बेलन से इस तरह रोल करके फ्लैट कर दें। ब्रेड को फ्लैट करने से ये samosa आसानी से बन जाएगा। सारे ब्रेड पीसेस को इसी तरह आप फ्लैट कर दें। ब्रेड को चिपकाने के लिए हम लेंगे दो टेबलस्पून आटा। थोड़ा थोड़ा करके आप पानी डालें। सेमी थिक सा पेस्ट हम इसे बनाएंगे। देखिए इस तरह हमारा पेस्ट एकदम सेमी थिक होना चाहिए।
अब हमारा ये फेविकॉल रेडी है। अब इससे जो चाहे फूड आइटम्स चिपका सकते हैं। ब्रेड को कोट करने के लिए हम लेंगे एक अंडा, उसमें डालेंगे थोड़ा सा फूड कलर, ब्लैक पेपर, एक टीस्पून पानी और नमक। अच्छे से फेंट लें। ऑरेंज ब्रेड क्रम्स मुंबई में कहाँ मिलता है मुझे आइडिया नहीं है, किसी को पता है तो मुझे स्टोर का नाम ज़रूर बता दें। बस अच्छा सा दिखने के लिए, टेस्ट का इसका कुछ लेना देना नहीं है। सिंपल सी ट्रिक है। ऑरेंज फूड कलर यूज़ करती हूँ अंडे में, मस्त कलर देता है समोसे को। ऑप्शनल है, ना डालें तो बेहतर है। Food colour is not good for health. अब फिलिंग कर लेंगे। एक तरफ से आटे का पेस्ट लगाएंगे और ब्रेड को इस तरह कोन शेप देंगे, आराम से बन जाता है। अब ये बैटर को इस कोन में डाल देंगे। दो टीस्पून से ज़्यादा फिलिंग इसमें जाएगी नहीं। ऊपर से पेस्ट लगा के बंद कर देंगे। बहुत अच्छे से चिपकाना कि कहीं से भी ओपन ना रहे। सेम प्रोसीजर से हम सारे ब्रेड से samosa बना लेंगे। तकरीबन 30 से 35 samosa बनेगा। मैं bread cone samosa को डीप फ्रीज करके स्टोर करने के लिए रेकमेंड नहीं करूंगी। यही फीलिंग को आप चाहें तो samosa पट्टी में भर के एक महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। कोटिंग के लिए समोसे को पहले हम अंडे के बैटर में डिप करेंगे, फिर अच्छे से ब्रेड क्रम्स में कोट करेंगे। फाइनली अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। तेल को मीडियम हॉट रखें और हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। एक तरफ से अच्छे से लाइट गोल्डन हो जाए तो पलट देंगे। एक टिप दूंगी, बहुत ज़्यादा तेल को गर्म करने से ब्रेड क्रम्स फ़ौरन से ब्राउन हो जाते हैं, इसलिए तेल को पहले हम मीडियम हॉट करेंगे, फिर samosa डालने के बाद आप हाई फ्लेम कर देना। देखिए मस्त दोनों तरफ से गोल्डन हो चुका है। अब हम इसे टिश्यू पे निकाल लेंगे। मस्त करारी आवाज़ है, बहुत ही क्रिस्पी बना है। काट के भी दिखा देती हूँ। देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट हुआ है। चीज़ पुलिंग होगा नहीं क्योंकि मोज़रेला चीज़ मैंने यूज़ नहीं किया है। गर्मा गर्म सॉस के साथ खाइए, एकदम ज़बरदस्त लगता है। Thank you for watching. Do like, share and subscribe.